अस्राम नेकम आज एपल पाई पोकिट्स मना रहे हैं जिसके लिए चार अदर सेव लिये थे इनको छील के बारी काट लिया है 500 ग्राम या थे जरोद पाफ पेस्टरी, 1 अदद अंडा, 2 खाने के चमच मखण, 1 चाय का चमच दारचीनी का पाउडर, 3-4 खाने के चमच चीनी, 1 खाने का चमच कॉन फ्लार, और 2 खाने के चमच पानी एक पैन में मखण, और दारचीनी डाल कर मिक्स कर लेंगे अब इसमें सेव डाल देंगे और चिनी डाल कर इसको अची तरह से मिक्स कर लेंगे सब चीजों को अची तरह से मिक्स कर दिया है अब मीडियम फ्लेम पर 6-7 मिंट तक पका लेंगे ताके सेव सोफ्ट हो जाएं सेव को 6-7 मिंट तक पका लिया है आप इसमें काउन फ्लार डाल देंगे काउन फ्लार को हमने पानी में मिक्स कर लिया है अब इसको निकाल के ठंडा कर लेंगे एपल पाई पोकिट्स बनाने के लिए पॉफ पेस्ट्री को बेल लिया है आप इसको काट लेंगे पॉफ पेस्ट्री को काट रहा है अब इसकी एक साइड बार एपल पाई की फिलिंग डाल देंगे एपल पाई की फिलिंग डाल दी है आप इसको बंद कर देंगे और कांटे से इसकी साइडू को इस तरह प्रेस कर लेंगे प्रेस कर देंगे प्रेस कर देंगे इसको कैनवegt झायदर पाई की फिलिंगyd प्रेस कर देंगे प्रेस काशिए प्रेस答 Sung épICA कbenवे कर तेसंगे पोकिट्स बना ली हैं अब इन पर छुरी से हलके से कट लगा लेंगे अब ब्रश की मदसे इन पर अंडाल गा देंगे और इनको फ्री हीटिड ओवन में एक सोसी डिग्री सेंटिक रेट पर 15 मिन तक बेग कर लेंगे अब्र कर दिया है आप इसको जो कि आपके फ्री निकाल के सर्वकार दिया है आप बीस को जडरूर ट्राइक कीजेगा और बताईएगा आपके एपल पाइप कैसे बने अगर आपको रैसपी अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना बुलें आला हाफीज झाल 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 झाल